नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे face detection using computer vision. इसकी हम कोडिंग कैसे करें। जैसे आपको एग्जांपल के तौर पर इस tutorial सीरीज़ में हम ये बनाना सीखेंगे। जैसे आपको एग्जांपल के तौर पर प्ले करके दिखाता हूँ कि आप अगर आपने मास्क पहना है, ठीक है, तो ये ग्रीन स्क्रीन देगा, और अगर आपने मास्क नहीं पहना है तो ये रेड कलर शो करेगा। तो इसकी हम कोडिंग कैसे करें, ठीक है, इसकी पूरी कोडिंग वगैरह क्या है, कैसे क्या है, पूरी इस वीडियो में अपन सीखेंगे, इस tutorial सीरीज़ में सीखेंगे। लेकिन इसको सीखने से पहले आपको पहले Face Detection आना चाहिए। अब ये Face Detection क्या होता है, जैसे एग्जांपल के तौर पर मैं एक कोड लिखा है मैंने, ठीक है, इस कोड को मैं आपको रन करके बताता हूँ कि हम करने क्या वाले हैं, इस वीडियो में क्या सीखने वाले हैं, ठीक है। जो Face Detection है, ये जो चीज़ है, इसको सीखने में मतलब ये पूरी दो तीन वीडियो लगेंगे, लेकिन आज के इस वीडियो में क्या सीखेंगे तो उसके लिए मैं आपको एक प्रोग्राम रन करके बताता हूँ कि होगा क्या कि फॉर एग्जाम्पल मेरे पास एक ये फ़ोटो है, ठीक है, मेरे और मेरे ब्रदर की एक फ़ोटो है, तो इस फोटो में अपन ऐसा प्रोग्रामिंग करेंगे, ठीक है, कि ये फेस को डिटेक्ट करेगा, कितने सारे फेसेस हैं उनको डिटेक्ट करेगा। तो फॉर एग्जांपल मैं इसको रन ऑल कर देता हूँ, ठीक है, तो देखिए इसने फेस को डिटेक्ट कर लिया कि हाँ ये दो फेसेस हैं, उन पर एक ब्लू रेक्टेंगल्स लाइन शो हो गई, ठीक है। तो यही चीज़ अपन सीखेंगे। इसके बाद फिर धीरे धीरे इस, इस, इसी कोड को अपन रिफाइन करते जाएंगे और, और जब ये tutorial एंड होगा, ठीक है, तो अपन ये मास्क वाला भी अपन सीख जाएंगे। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, ठीक है, कि आपको सबसे पहले करना क्या है, इसको अपन क्लोज कर देते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, आपके पास कुछ डिपेंडेंसीज इंस्टॉल होनी चाहिए, ठीक है, जैसे आपके पास python होना चाहिए, ठीक है, opencv होना चाहिए, ये कुछ कुछ चीज़ें होनी चाहिए। वो आपको मैं वीडियो के आखिरी में बता दूंगा कि आप ये कहाँ से इंस्टॉल करें, कैसे कैसे इंस्टॉल करें, या फिर आप सिंपल गूगल भी करेंगे तो ये सारी चीज़ें इंस्टॉल कर लेंगे आप। लेकिन मैं तो भी इस वीडियो के लास्ट में आपको बता दूंगा कि कैसे आप ये सब चीज़ें इंस्टॉल करें, ठीक है, आपके कंप्यूटर में, आपके जो लैपटॉप है उसमें क्या क्या चीज़ें होनी चाहिए, तभी आप ये चीज़ सीख पाएंगे, ठीक है। ये जो opencv Computer Vision है, ठीक है, ये अपन ये जो image processing using computer vision है वो सीख पाएंगे, ठीक है। क्या उसके लिए क्या क्या डिपेंडेंसीज चाहिए मैं आपको वीडियो के लास्ट में बता दूंगा। अभी अपन इसकी कोडिंग देख लेते हैं कि ये अपन कैसे करेंगे, ठीक है, इसको किया कैसे अपन ने। तो देखिए सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको इंपोर्ट करना है, ठीक है। क्या इंपोर्ट करना है, Computer Vision, ठीक है, C V two, C V two का मतलब होता है Computer Vision टू। तो ये जो डिपेंडेंसी इसको इंपोर्ट करना है, मतलब इसको बुलाना है अपने को, तो भाई आ जा, ठीक है। अब यहाँ देखो ये मैं जुपिटर नोटबुक यूज़ कर रहा हूँ, आप कुछ भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है, कोई भी टेक्स्ट एडिटर यूज़ कर सकते हो। मैं जुपिटर नोटबुक यूज़ कर रहा हूँ। तो इसको अपन देखो जुपिटर नोटबुक इसलिए क्योंकि मेरे को थोड़ा सही लगता है कि आप एक एक कोड को ना आप कंपाइल कर सकते हो, ठीक है। तो जैसे इंपोर्ट सी वी टू है तो यहाँ पे आप इसमें जुपिटर नोटबुक में शिफ्ट दबा के एंटर दबाओगे तो ये रन हो जाएगा, ठीक है। Import, import C V two run और कंपाइल हो गया, ठीक है। ये तो कोई आउटपुट देगा नहीं। तो इंपोर्ट सी वी टू के बाद फिर हमें क्या करना है, ठीक है, हमने Computer Vision को बुला लिया, उसके बाद फिर हमें क्या करना है कि हमें एक फेस कैस्केड वेरिएबल बनाना है, ठीक है। ये फेस कैस्केड वेरिएबल क्या होता है, तो देखो करना क्या, देखो इसका जो ये अपन करेंगे, जो अपन ने मैं आपको बताया कि फेस डिटेक्ट करने का, उसका पूरा एक प्रोसेस क्या है। तो देखो सबसे पहले अपन क्या करेंगे, सबसे पहले अपन ने क्या किया कि जो एक एक कैस्केड होता है। कैस्केड का मतलब ये होता है कि मतलब कैस्केड क्लासीफायर होता है, वो क्या करता है कि उसको ऐसा ट्रेन किया है कि उसको कुछ पॉजिटिव इमेजेस दिखाई हैं और कुछ नेगेटिव इमेजेस दिखाई हैं। अब ये पॉजिटिव नेगेटिव इमेजेस का क्या मतलब होता है, तो देखिए पॉजिटिव इमेज का मतलब है कि उसको ऐसा ट्रेन किया है कि अगर पॉजिटिव इमेज का ट्रेन किया है मतलब ये हुआ कि उसको अपन ने ऐसी फेस वाली फोटोज़ दिखाई है, बहुत सारी फेस वाली फोटोज़ दिखाई है कि हाँ भाई, जैसे अपन एक एग्जाम्पल लो, बचपन में अपने को कैसे सिखाते हैं टीचर्स कि ये बेटा एप्पल है और ये जो है वो गुआवा है, ठीक है, ये एप्पल है और ये गुआवा है, कैसे सिखाए, कैसे सिखाया होगा तुमको? ऐसा बार बार बोला होगा कि देखो बेटा ये एप्पल है और ये गुआवा है, लेकिन मान लो आपको एक बार में समझ नहीं आया तो आपने एप्पल को ही गुआवा बोल दिया होगा, तो फिर टीचर ने आपको करेक्ट किया होगा नहीं बेटा ये एप्पल है। तो वैसे ही हम मशीन लर्निंग में क्या करते हैं कि जो हमारा जो मॉडल है, ठीक है, उस मॉडल को हम ऐसा ट्रेन करते हैं कि भाई देख ये सारी, ये उसको पॉजिटिव इमेजेस देते हैं, मतलब पॉजिटिव इमेज का मतलब क्या बताया मैंने कि उसको फेस वाली इमेजेस देते हैं कि देख भाई ये फेस वाली इमेजेस हैं, और फिर बीच बीच में उसको अपन बिना फेस वाली इमेजेस भी देते जाते हैं, ठीक है, जिसमें फेस नहीं होता उसको अपन नेगेटिव इमेज बोलते हैं। तो क्या वो ट्रेन हो जाता है कि हाँ ये जो फेस वाली इमेजेस है उसमें कुछ फीचर्स हैं, उन फीचर्स को एक्सट्रैक्ट कर लेता है और एक्सएमएल फाइल में सेव कर लेता है, ठीक है। तो उसी एक्सएमएल फाइल को हम लोड कर रहे हैं, ठीक है, सेकंड लाइन ऑफ कोड में क्या कर रहे हैं, उसको लोड कर रहे हैं, उसको बुला रहे हैं कि भाई जो ये कैस्केड क्लासीफायर है वो आ जा। तो उसके लिए हम क्या लिखेंगे, एक वेरिएबल में इसको स्टोर करा लेते हैं। तो वो वेरिएबल है फेस कैस्केड इक्वल्स टू, अब इसकी मेथड देख लेना, इसका सिंटेक्स देख लेना, C V two cascade classifier, तो कैस्केड, ठीक है, और क्लासीफायर ये लिखा लिया अपन ने, ठीक है। तो कैस्केड सी वी टू का मतलब क्या हुआ, ये Computer Vision टू ना, और कैस्केड क्लासीफायर मतलब उस जो वो जो मॉडल है जो एक करेगा, जो काम करेगा ना कि हाँ भैया ये पॉजिटिव इमेजेस है, मतलब इसमें फेस है और इसमें फेस नहीं है, उसको हमने उस मेथड को हमने बुला लिया, ठीक है। अब उसमें मेथड में अपने को वो जो मॉडल है उसका नाम लिखना है। तो देखो मैंने मॉडल पहले से इंस्टॉल करके रखा है, ये मॉडल मैं आपको बता दूंगा कि आपको कहाँ से इंस्टॉल करना है, ठीक है। मैंने यहाँ पर ये देखो, यहाँ पर मैंने मॉडल पहले से इंस्टॉल करके रखा है। आ, ये ये एक फाइल होती है Haar cascade from frontal frontal face default, Haar cascade frontal face face default. ये जो फाइल है वो क्या करती है उसको, ये जो फाइल है ना, ये जो मॉडल है ना, एक्सएमएल फाइल है, वो ट्रेंड है कि हाँ वो वो इस इस काम के लिए ट्रेंड है कि भाई मुझे अगर फ्रंटल फेस दिखेगा, फ्रंटल फेस मतलब सामने वाला फेस दिखेगा, तो मैं उसको बता दूंगी कि हाँ ये फ्रंटल फेस है और ये फ्रंटल फेस नहीं है। तो इस फाइल को हम कॉल कर लेते हैं। तो इस फाइल को कॉल करने के लिए क्या लिखूंगा मैं, हार कैस्केड, जो भी ये फाइल का नाम था, ठीक है, देख लो आप, इस फाइल का नाम था Haar cascade frontal face default. तो इसको अपन कॉल कर लेते हैं सिंगल कोट में, तो हार कैस्केड, ठीक है, फ्रंटल, एक मिनट स्पेलिंग गलत हो गई, cascade frontal frontal face default, एक बार मैं नाम चेक कर लेता हूँ, face default dot X M L, ठीक है। तो इस फाइल का नाम यही है, एक बार चेक कर लूँगा कि हाँ, Haar cascade frontal face default dot X M L, Haar cascade frontal face default dot X M L. तो हमने क्या कर दिया, अब इसको मैं रन करूंगा ना तो होगा क्या कि ये जो कैस्केड क्लासीफायर है, ठीक है, जो इमेज फेस वाली इमेज और बिना फेस वाली इमेज को बताएगा वो लोड हो जाएगा, जिसको अपना आगे अपन यूज़ करेंगे। देखो कोई एरर नहीं आया, मतलब ये प्रॉपरली इसको फाइल मिल गई, लोड हो गया ये, ठीक है। तो अपन ने फेस कैस्केड भी कर लिया। अब क्या करेंगे अपन, अपन क्या करेंगे कि जो भी ये इमेज जहाँ पर मैंने ये ये वाली जो इमेज है ना, आ, मेरे और मेरे ब्रदर की जो इमेज है, उस इमेज को मैंने इसी सेम फाइल में सेम डायरेक्टरी में स्टोर करके रखा है शोभित आदित्य नाम से, ठीक है। तो अपन उसको ये जो है उसको भी लोड कर लेते हैं। देखो ये तो हमने क्या किया, जो क्लासीफायर था, जो मॉडल था, उसको लोड किया सेकंड लाइन ऑफ कोड से, और जो थर्ड लाइन में क्या करेंगे हम इमेज को लोड कर देंगे, ठीक है। फिर इन दोनों को अपन भिड़ा देंगे, ठीक है। तो अभी अपन इमेज को लोड कर लेते हैं। तो इमेज को लोड करने के लिए मैंने एक वेरिएबल ले लिया आईएमजी, आप कुछ भी वेरिएबल ले सकते हो। हाँ, ये फेस कैस्केड भी कुछ भी वेरिएबल ले सकते हो, हाँ मैंने जरूरी नहीं आप यही लो, ठीक है, कुछ भी वेरिएबल लो। हाँ, लेकिन ये जो है C V two dot cascade classifier, ये पूरा सिंटेक्स आपका सेम रहना चाहिए। तो इमेज वेरिएबल में अपना मैं इमेज को लोड कर लेता हूँ। तो उसके लिए एक मेथड होती है image equals to I M read, ठीक है। क्या रीड का मतलब क्या होता है कि वो उस उस इमेज को रीड करेगा, उस इमेज को लोड कर लेगा। तो I am read और उस ब्रैकेट में लिख दूंगा वो भी जो इमेज है उसका नाम। तो उस इमेज का नाम क्या है, शोभित आदित्य डॉट जे पी जी, ठीक है। आप फाइल इंस्ट्रक्शन एक्सटेंशन देख लेना। तो एक मिनट इसकी प्रॉपर्टीज़ में जाकर अपन सब कुछ देख लेते हैं इसका क्या है, जे पी जी फाइल है, ठीक है। तो अपन क्या कर लेते हैं, यहाँ पे डाल देते हैं कैपिटल्स में लिखा तो कैपिटल्स में जो फाइल का नाम है वही शोभित आदित्य, ठीक है, डॉट जे पी जी, ठीक है। ये अच्छा मैंने सिंगल कोट नहीं लगा, सिंगल कोट लगा देना, नहीं तो ये एरर दे देता है। तो अपने सिंगल कोट करा लिया। अब देखते हैं इसको रन करके देखते हैं, ठीक है। एरर बोल रहा I M read is not defined. तो सॉरी यहाँ पे सी वी टू भी आएगा, तो C V two dot I M read, ठीक है, C V two dot I M read, क्योंकि सी वी टू के अंदर I am read define है। तो image equals to C V two dot I M read Shobhit Aditya dot J P G. इस कोड से अपन ने क्या किया, इसको रन कर लेते हैं। इस कोड से अपन ने क्या किया कि ये जो Shobhit Aditya dot J P G जो भी ये फोटो थी उसको भी अपन ने लोड कर लिया। यहाँ पे अपन ने मॉडल को लोड कर लिया, ठीक है, एक्सएमएल फाइल को लोड कर लिया, और यहाँ पे इमेज को लोड कर लिया, दोनों को अपन ने लोड कर, लोड कर लिया। अभी तीनों काम में हमने कुछ भी ऐसी को, कोई कोडिंग नहीं की है जिससे हम इमेज को डिटेक्ट करें। अभी वो नेक्स्ट लाइन से करेंगे।